नमस्कार मैं हूँ आपके साथ राश्री सैनी और आप देख रहे हैं इंडिया खबर 24 नियूस आईए रूख करते हैं आज की खबर की और पूरे शहर में इन दिनों बागेश्वर धाम धिरेन कृष्ण शास्त्री के दोड़ा साथ तारिक से तेरा तारिक के बीच चलने वाली श्रीमत भागवत कथा और उनके दिव्य दर्बार के दर्शन करने का बेसबरी से इंतजार किया जा रहा है इस कथा में 4-5 लाख लोगों के पहुचने की संभावना है जिसे देखते हुए पुलिस प्रशासन के दुड़ा सुरक्षा वैवस्ता के तमाम इंतजाम देखे जा रहे हैं सुरक्षा के लिए देड़ हजार से जादा पुलिस कर्मियों को अनिय जगहों से भी बुलाया गया है इसी कथा स्थल के नस्दिक हाईवे बाईपास पर नई शराब दुकान भी खोली गई है लेकिन दुकान प्रारंब होने से पहले कथा का आयोजन प्रारंब हो गया और अन ये लोगों ने ठेकेदार का आभार प्रकट किया बतादे की शराब दुकान इतने दिन बंद रहने से ठेकेदार का लाखो रुपए का नुकसान हो सकता है बाउजोद इसके धर्म की रहा पर चलते हुए उन्होंने इस दुकान को बंद रखने का निर्णाय लिया है होगी तब तक के लिए वो अपने मदरा की दुकाने रखेंगे हम अपनी समीति को धनवात दे रहें और दारू की दुकाने जो बंद हुई है उनने स्वेक्षा से रिणने लिया तो हम उनको बहुत सादुवाद देना चाहते हैं और हिर्दय से आभार वेक्त करते हैं उनक हमने पहने पहली बार देखा है कि दारू के ठेके दारूने और अके और सणातन के कारिक में के लिए अपनी दारू की दुकाने बंद करी हैं बहुत भाद धन्यवाद बहुत भाओनें हम लोगों ने देखा था उस दिन यहां से जाते हुए कि वहां पर कुछ लोग खड़े रहते हैं दारूपी के तो हमें ऐसा लगा कि यह कुछ दिन जब तक कथा चलेगी यह बंद रहें तो अच्छा है लेकिन अभी हमें ख़बर मिली है कि ठेकदार साहब जो है उदल याद सचीन दिक्षित की रिपोर्ट